प्रचार का प्रचार का काम यरुशलेम यहुदिय समारिया दुनिया के कोने कोने में करना करके बाइबल में लिखा है यरुशलेम जहां पर तु रहता है यहुदिय के लोग तेरे अपने ही लोग है समरिय के लोग तेरे शत्रु है दुनिया के अंतितर तक मतलब अलग-अलग जाती के लिए चार जगाओं में तुझे युद्व करना है अधन के बाग में चार नदियां थी तुझे जहां पर रखा है वो है जगा यरुशलें अगर वहां पर कोई भी ना हो तो भी तू वहां पर विजे हो सकता है तेरे अंदर अगर आत्वा की शक्ती है तो दुनिया में किसी भी चीज को उल्टा पुल्टा करकर रख सकता है इसलिए प्रभु ने कहा पहले तुम उपर की शक्ती को प्राप्त करो भूमी में शक्ती है इस शक्ती को हम इसके लिए उप्योग नहीं कर सकते सब दुनिया में देखा जा सकता है कि कम से कम दो सो कलीस्या से भी कम है जहां पर लोग है नब्बे प्रतिशत जो लोग है नए लोगों को मसी में नहीं लेकर आते हमें कम से कम तीन हजार स्थानिय कलीस्या है अगर कम से कम पचास लोगों की संख्या रखा जाए तो डेड़ लाख लोग की जन्सक्या है शायद उससे भी ज़्यादा होगा परंतु तु इस कली जगा को किस प्रकार कबजा करता है वो बहुत बड़ा विशे है किसलिये तु उसे कबजा नहीं कर पाता है क्या कुम्बनाट में ही ये सेवा विजे होता है क्या ये उत्तर भारत में विजे नहीं होगा किसी भी मरुभूमी में ये जो सेवा काई है विजे होगा तेरे अंदर के जीवन से जीवन के जल की नदिया बेह निकलती है ओ, मेरे अनुसार आपके कलीस्या में व्यापार का लाब तभी होता है जब आप नई आत्माओं को जीते हैं पिछले साल कितरे लोग ने बप्तिसमा लिया? कितने लोगों की जन संख्या की बड़ोत्री आपके कलीस्या में हुई? वो ही सबसे पहले हमें देखना है क्या आपका कारे प्रभावशाली था? हालेलुया! परमेश्यर के नाम की महिमा हो सबसे ज़्यादा चिंता करने वाला एक विश्य है परमेश्यर के नाम की महिमा हो ऐसाही आसानी से हम आत्मा को जीत नहीं सकते अगर आत्मा कलीस्या में आना है तो जैसे हमने पहले सुना कि प्रार्थना के कख्ष में अगर हम शक्ती मत होंगे तब ہी आत्मा को जीत सकते है अमेरिका में जहां से कार्य किया जाता युद्ध के लिए उसे पेंटेकोन करके जाना जाता है आपका कार्य का जगा है आपका प्रार्थना का कक्ष है तो एक विश्वासी के युद्ध का केंदर उसका प्रार्थना का कक्ष है हमने सुना कि प्रार्थना के दोरा क्या क्या होता है हमारे विरोध में आने वाली शक्ती को बांदने वाली शक्ती है प्रार्थना की शक्ती प्रार्थना की शक्ती का मतलब है आपके विरोध में आपके कलीसिया के विरोध में आपके कलीस्या के लोग में विरोध में काम करने वाली शक्ती को बांधना है पेंटिकोस लोग के साधन शब्द में भाशा में बोला जाए बांधना या बंदन अगर तुससे बांदा नहीं जाता तो इतना ही कह दे अगर तु बांदेगा तो बांदा जाएगा अगर खोलेगा तो खुल जाएगा इश्यमसी ने कहा जैसे सारा अधिकार मुझे मिला गया है मैं तुमें भी देता हूँ उस अधिकार को तुम प्योग क्यों नहीं करते किसी भी बड़ी शक्ती को अगर नश्ट करना है प्रात्ना के द्वारा हो सकता है अडॉल्फ हिटलर जब दूसरे विश्वयुद के समय में फ्रांस के उस खाड़ी के शेत्र में जब उसने अपने उंगली को उठा कर कहा उनने अपने दोस से कहा कि मैं इंगलेंड में जाकर वहां पर कौफी या चाय पीऊंगा हिटलर एक बहुत बड़ा चकर वरती था उनने कहा अपने सामराजय से कहा कि ब्रिटन के लोग अपने घुटने टेक दे उनका जो ये पेपर जो जिस शब्द है वो मेरे पास अभी भी है उनका सारा सामराजय ने उनके सामने घुटने टेक दे दो दिन के बाद हिटलर के बुद्धी में फरक आ गया बदलाव आ गया उन्होंने ये निरने लिया अभी बिटन को पकड़ने की जरुदनी रशिया में जाकर आएंगे वो उसकी अंति म्यात्रा थी उसी के साथ उसकी मौत हो गई बरलिन के एक बंकर में उसने आत्मत्या कर लिया अदे बिटिश सैना जैवंत हो गई बॉम के द्वाराजय ने जब प्रार्तला किया और में शर्नी उसके योजना को निष्वल कर दिया है दाउद ने जब प्रातना किया आई तो फोल की योजना को परमेशर ने निश्वल कर दिया वो परमेशर हमारे लिए आज भी जीवित है प्रातना की वो बड़ी शक्ती को हम उप्योग करते है तो शैतान की शक्तियों को बांच सकते हैं कलीसिया के विरोध में आने वालेशय को कहते हैं उसके लिए बवताने के लिए बहुत कुछ है मैं उसकी और जाना नहीं चाहता इफस्यों की पत्री में इस प्रकार से पड़ा जाता हमारे जो युद है ये शरीर के या इस दुनिया के संसार के हाकिमों से नहीं है परन्तु प्रदानों से अधिकारियों से इन संसार के अंधकार के हाकिमों से है इसले बुरे दिन का सामना करने के लिए परमेश्यर के सारे हतियार बांद लो सत्य को अपने कमर में कसकर धर्मिक्ता की जिलम पहन कर पावों में मेल के सुसमचार की जूती पहन कर विश्वास की ढाल लेकर उधार का टोप आत्मा की तल्वार जो परमेश्यर का वच्चन है छे प्रकार के हत्यार हमें इस्तमाल करना प्रार्थना के कक्ष में जाने से पहले ये छे हत्यार को लेकर जाएं अगर ये हत्यार के बगएर अप्रार्थना करने चाहे आपकी प्रार्थना प्रभवशाली नहीं होगी एफस्यों के शेहर में देखा जासा के बहुत बड़ा दुष्टता से भरा हुआ शेहर था वहां पर एक बहुत बड़ा मंदिर था जाहां पर वेश्या आए लोग रहती थी पर पॉलुस ने प्रचार किया वहां पर वो लोग शराप पीने वाले थे और वहां पर लिखा कि तुम जादा मदिरा पीकर मतवाले ना बनओ परन्तु जब वो प्रभू के पास आए उन लोग ने इस प्रकार कहा तुमारे सत्य की कमर को अपने कमर में कसना है या तुमारी च्छाती जो है तुमारे कमर को और अपने च्छाती को हमेशा शुरक्षित रखना दुर मार्ग में या दुष्टता के मार्ग में जाने वाले लोग को भाईबीत करने वाला है इसले लिखा गया है सत्य को अपनी कमर में कसलो दूसरा है जिलम पैनलो सत्य का जिलम को अपने च्छाती में पैनलो गलत चिंताओं से गलत पातों से आपको छुटकारा देने वाला है सत्य से कमर को कसना और अपने च्छाती में जिलम पैनना परमेश्यर की सेवा के लिए तेरा काम मेल के सुसमचार की तैयारी के जूते के साथ होना जरूरी है उसके बाद विष्वास की ढाल को लेकर परमेश्यर के वचन का वो तलवार को ले लेना है ओ ये सब हत्यारों को अपने शरीर में पहन कर प्रार्थना के कमेंडर के पास जाने से पहले ये सब हत्यारों को पहनना है किसी भी समय में आत्मा में प्रार्थना करकर उसी लिए जागते रहते हुए हमारे लिए प्रार्थना करना है प्रार्थना का सुभाव हमारे जीवर में तबी परमेशर हमारे पास कमेंड देगा बारत में सुसभाम चार का प्रचार का काम इसलिए नहीं होता लोग प्रार्थना के लिए अपने समय को नहीं निकालते प्रार्थना हमारे विप्रीत में आने वाली शक्तियों को बांध देती है पवित्रात्मा की संगती को आपके साथ लेकर आती है कलीसिया में परमेशर के अलगले प्रकार के वर्दानों को लेकर आती है प्रार्थना एक बहुत बड़ा युद्ध है हालेलुया वो बल्ली युद्ध है वो एक बहुत बड़ा रोना है जादा समय जो प्रार्थना के कक्ष में समय बिताते हैं बहुत सारा अनुगर उनके जीवन में आता है अगर हम प्रेरितों के काम उसके चौदा अध्यायत में इस्तरा बड़े कि वो प्रार्थना और उपवास कर रहे थे परमेशर के पवितरा आत्मा ने जब शावल और बरनेमास को सेवकाई के लिए अलग किया वो एक प्रार्थना करने वाली कलीषिया थी ओंपरमेशर के आत्मा के अधीम में रहने वाले लोग थे आत्मा के सहायता के बगएर वो कुछ भी नहीं कर सकते इसलिए परमेश्यर का आत्मा हमें प्रेरित करना है कि प्रार्तना के कक्ष में जाए अलेलुया अगर हम सही रूप से प्रार्तना नहीं करते तो परमेश्यर हमारी प्रार्तना को स्विकार नहीं करते जैसे हम इस दुनिया में रहते हैं हमारे लिए धन चाहिए इसलिए आत्मिक शेत्र में हमें विश्वास जरूरी है अगर मुझे 10 लाख रुपे की गाड़ी चाहिए तो 10 लाख रुपे जम मैं दाऊंगा तभी मुझे गाड़ी मिलेगी मेरे पास जो पैसा है उन्हें दूँगा तभी मुझे गाड़ी देंगे अगर आत्मिक शेत्र में जितना विश्वास आप दे पाएंगे उसी प्रकार से आप वस्तुओं को अपने पास ले लेंगे प्रार्थना करना इतना ही काफी नए विश्वास के द्वारा प्रार्थना बड़ी अपेक्षा के साथ प्रार्थना करना है प्रार्थना विश्वास के द्वारा है तभी इन सब बातों को हम कर सकते हैं परमेश्चर के पास आने वाला